प्रियंका चोप्रा इंटरनाशनल स्टार बन चुकी है, वो एक से एक हॉलिबुट प्रोजेक्स में काम कर रही है प्रिसिंट रिलीस वेब सीरीज सिटिडल में प्रियंका चोप्रा की आक्टिन की जम कर तारीफ हुई इसके अलावा पुपतिनिक जोनस और बेटी मालती मारी चोप्रा जोनस के साथ अपनी लाइफ को इंजॉय कर रही है इससे बीच प्रियंका चोप्रा ने अपने पिछले रिलेशनशिप्स को लेकर भी खुल कर बात की है पॉटकाज शो के लेटिस एपिसोड में प्रियंका चोप्रा से पूछा गया कि रुमांटिक पार्टन चुनने के लिए उनका कोई पाटन था इसके जबाब मैं आक्टिस ने कहा मैं एक के बाद एक रिलेशनशिप्स में खुद को समय नहीं दिया मैंने हमेशा उनक्टिस को डेट किया चुनके साथ मैंने काम किया या फिर जिनसे मैं सेट पर मिली मुझे इस बात का अंदाजा नहीं था कि रिष्टा कैसा होना चाहिए मैं उसकी तलाश करती रही और उन लोगों को फिट करने की कोशिश करती रही जो मेरी लाइफ में आए प्रयांका चोप्रा ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि वो सच मुझ एक डोर्मैट की तरह बन जाती और फिर वो ये सोचते हैं कि ये सब कुछ ठीक है क्योंकि सब जानते हैं कि महिलाओं को इतने लंबे समय से यही बताया जाता है उनका रोल फामिली को एक साथ जोड़ना है और जब उनका पती घर आए तो उन्हें एक कमफर्टेबल महसूस कराना है आपको बताते चलें कि प्रयांका चोपरा साल 2018 में अमेरिकन सिंगर और आक्टर निक जोनस के साथ शादी के बंधन में बंद गई थी